Hey guys, मैं हूं Atul और आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं HT और LT line के बारे में। आखिर ये HT line क्या है और LT line की क्या है। ये टॉपिक इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि एज ए ट्रांसमिशन के लाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए या फिर इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, ये दोनों जगह जो है ये HT और LT जो वर्ड से यूज़ होते हैं। तो गाइस आखिर इसका क्या रियल मीनिंग है, आखिर HT और LT का जो वोल्टेज का रेटिंग है वो कितना है, इसमें कौन से conductor का यूज़ होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर कोई भी डाउट क्रिएट होता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले जो भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड वीडियोज़ हैं वो आपके तक बहुत आसानी से पहुँच जाए। गाइस सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि मैं बेसिक इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड एक प्लेलिस्ट बना दिया हूँ। आप प्लीज़ उस प्लेलिस्ट को एक बार विजिट करिए। उसमें बहुत सारे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड क्वालिटी कंटेंट वीडियोज़ है जो कि आपके नॉलेज को बहुत ज़्यादा शार्प करने में हेल्प करेगा। तो प्लीज़ एक बार उस प्लेलिस्ट को विजिट करिए, मैं उसका लिंक ऊपर आई बटन पे दे दूंगा। गाइज सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ HT और LT का फुल फॉर्म क्या है। HT का मतलब होता है High Tension, LT का मतलब होता है Low Tension. तो ये टेंशन जो है ये एक फ्रेंच वर्ड है जो कि इसका मीनिंग निकलता है वोल्टेज। तो आप इसे जो है हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज भी बोल सकते हैं। गाइज अब मैं आपको बताता हूँ LT और HT में जो वोल्टेज का रेटिंग है वो आखिर कितना तक रखा जाता है। तो सबसे पहले LT के बारे में बात करते हैं। तो गाइज LT का जो वोल्टेज है वो 1000 वोल्ट यानी कि 1 kV से जितने भी कम वोल्टेज के लाइन है उसे हम लोग Low Tension line कहते हैं। गाइस ये जो LT line है ये दो टाइप का है, फेज़ के हिसाब से जो है इसे बांटा गया है। तो सिंगल फेज़ के लिए अलग और थ्री फेज़ के लिए अलग। सिंगल फेज़ के लिए देखा जाए तो हम लोग घरों में जो 230 वोल्ट का यूज़ करते हैं वो भी LT line के अंदर आती है, और हम लोग जो इंडस्ट्रीज़ पे 415 वोल्ट का यूज़ करते हैं वो भी जो LT line के अंदर में ही आती है। तो ये जो है एक इंटरव्यू क्वेश्चन है, इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है कि LT line का कितना टाइप है। तो बताना है ये दो टाइप का है, सिंगल फेज़ के लिए अलग और थ्री फेज़ के लिए अलग। सिंगल फेज़ में 220 वोल्ट यूज़ होता है और थ्री फेज़ में 415 वोल्ट का यूज़ करते हैं। कहीं भी अगर आप वोल्टेज का रेटिंग 1000 वोल्ट यानी कि 1 kV से कम देख रहे हो तो वो जो है LT line के अंदर में आता है। गाइस अब बात करते हैं HT line का जो वोल्टेज का रेटिंग है वो आखिर कितना से कितना तक के बीच में है। तो गाइस 33 kV से ऊपर और 230 kV से नीचे जितना भी वोल्टेज है वो सभी जो है हमारे HT line के अंदर आते हैं। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया HT line का वोल्टेज रेटिंग और हमारे LT line का वोल्टेज रेटिंग, तो आपके मन में एक सवाल आया होगा कि LT line के लिए मैंने बोला कि 1000 वोल्ट यानी कि 1 kV से नीचे जितना है उसे जो है LT line के अंदर लाया जाता है। और HT line के लिए मैंने आपको बताया कि 33 kV से ऊपर और 230 kV से नीचे जो भी लाइन है उसे जो है HT line के अंदर लाया जाता है। तो अब आपके मन में एक सवाल आया होगा कि ये जो 1000 वोल्ट से अब 33 kV के बीच का जो लाइन है उसे हम लोग क्या कहेंगे। इस वोल्टेज रेंज के जो लाइन है इसे हम लोग जो है मीडियम वोल्टेज लाइन कहते हैं। और दूसरे तरफ जैसे HT के केस में मैंने आपको बताया 33 kV से 230 kV के बीच में जो लाइन है उसे HT line कहते हैं। तो ये 230 kV के ऊपर के जो लाइन्स होते हैं उसे हम एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज के कैटेगरी में लाते हैं। फिर 230 kV से स्टार्ट होकर के 650 kV के बीच में रहता है और 650 kV से लेकर के 750 kV के बीच का जो लाइन्स होते हैं उसे हम लोग बोलते हैं ultra high tension line. Guys अब बात कर लेते हैं आखिर हम लोग जो है ये HT और LT जो लाइन्स है इसमें हम लोग कौन कौन से insulator का यूज़ करते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये हर एक इंटरव्यू में जो है पूछा भी जाता है इससे रिलेटेड। तो ये जो LT line है इस LT line में यूज होता है सैकल insulator और पिन insulator, और ये जो HT line है इस HT line में यूज होता है डिस्क insulator. और गाइस अब बात करते हैं ये जो HT और LT line है इसमें हम लोग जो है ट्रांसमिशन लाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से और इंडस्ट्रियल के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से जो है कंडक्टर्स का यूज़ करते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है और इससे रिलेटेड जो है एक स्पेसिफिक जानकारी तो होना ही चाहिए। तो देखिए ये जो ट्रांसमिशन लाइन के लिए जो हम लोग conductor यूज़ करते हैं उसमें LT के लिए यूज़ होता है स्क्वायरल conductor कि 20 mm स्क्वायर का होता है और इसका जो करंट का रेटिंग है वो 20 एम्प्स होता है। गाइस अब बात करते हैं ये जो HT line है इसमें हम लोग यूज़ करते हैं रैबिट conductor जो कि 50 स्क्वायर mm का होता है और इसका जो करंट रेटिंग है 157 एम्प्स होते हैं। मैंने अभी आपको जो है दो conductor के बारे में बताया, रैबिट conductor, स्क्वायरल conductor. तो ये जो है acsr conductor के टाइप्स में आते हैं। ये acsr conductor का जो है बहुत सारे टाइप्स है। अगर आपको इससे रिलेटेड एक स्पेसिफिक वीडियो चाहिए तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अब बात करते हैं इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से आखिर ये जो HT line और LT line हमारे होते हैं उसमें हम लोग कौन से conductor का यूज करते हैं। उस जगह में गाइस रैबिट conductor और स्क्वायरल conductor का जो है यूज नहीं होता है, उस जगह में यूज होता है Xlpe conductor. अब ये Xlpe का फुल फॉर्म है cross linked polyethylene aluminium conductor armour cable, कि LT और HT दोनों के लिए यूज होते हैं और इसका जो साइज है वो डिपेंड करता है, यानी कि LT के लिए हम लोग जो है कितने स्क्वायर mm का Xlpe का केबल यूज करेंगे और HT के लिए कितने स्क्वायर mm का जो है हम लोग Xlpe conductor का यूज करेंगे। तो गाइज ये Xlpe का जो conductor है ये जो है करंट रेटिंग के हिसाब से इसका एक चार्ट बना हुआ है, तो उसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
तो आप उधर से जा करके पूरे उसके बारे में एक बार देख लीजिएगा। तो गाइस मैंने अभी जो भी आपको बातें बताया वो जो है इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू और ट्रांसमिशन लाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से HT और LT line के बारे में था। तो गाइस इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट रह गया होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं और आपको मेरे समझाने का अगर टेक्निक अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले जो भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड वीडियोज़ है वो आपके तक बहुत आसानी से पहुँच जाए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए।